रुपीज सत्याकांड में पांच लोगों की जो जमानत हुई है वो CRPC के दफा 167 के सब क्लॉज 2 के अंतरगत 90 दिन के ग्राउंड के अधार पर किया गया है इसमें पांचो अभ्युक्त जो थे वो 1972 से जेल में बंद हैं कि रफ्तार किया गया था और 90 दिन समाप्त होने के बाद से एक महिना पहले से करीब CBI ने इस केस को हैंड ओबर ले लिया था और हैंड ओबर CBI के केस के हैंड ओबर लेने के बाद इसमें CBI के द्वारा CBI राक में उसको रिमांड नहीं किया गया था और उसके बाद मैंने 90 दिन का ग्राउंड लेते हुए जमाना तावेदन दाखिल किया न्याइक दंडादेकारी मर्यम हेमरं के हाँ और इसके अधार पर नियाले के द्वारा पांचो अभीक्तियों को नब्यदीन की ग्राउंड पर जमानत दी गई और जमानत पर सभी कुझ निया अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दवाना ना भूलें